भारत और बांग्लादेश के बीच में 6 तारीख से पहले टी ट्वेंटी मैच की शुरुआत होने जा रही है। तीन मैचेस की सीरीज है और तीनों मैच बहुत महत्वपूर्ण हैं, भारतीय टीम के लिए भी और साथ ही साथ बांग्लादेश टीम के लिए भी। लेकिन दो प्लेयर्स के लिए ये सबसे इंपॉर्टेंट सीरीज होने जा रही है। एक है टीम इंडिया के कैप्टन SURYAKUMar YADAV और दूसरे हैं भारतीय टीम के स्टार ऑलराउंडर HARDIK PANDYA. हालांकि कैप्टन HARDIK PANDYA को बनना था वर्ल्ड कप के बाद, लेकिन अचानक ही SURYAKUMar YADAV को कप्तान बनाया गया। उसके बाद ये बार-बार खबर आई कि भाई SURYAKUMar YADAV HARDIK PANDYA के बीच में क्या सब कुछ ठीक है नहीं है। मीडिया में बहुत तरीके की रिपोर्ट्स आई, लेकिन कम से कम SURYAKUMar YADAV की कप्तानी में भारतीय टीम ने श्रीलंका को तीन शून्य से हराया और उसमें HARDIK PANDYA का भी रोल काफी अहम था। अब सवाल यह है कि मुंबई इंडियंस की टीम को भी अपने प्लेयर्स को रिटेन करना है, जो बीसीसीआई ने नियम बनाए हैं उसके तहत। खबर ये आ रही है कि HARDIK PANDYA कप्तानी करेंगे या फिर SURYAKUMar YADAV को कप्तानी दी जाएगी, इसको लेकर के बवाल मचा हुआ है। लेकिन ये सीरीज जो कि भारत और बांग्लादेश के बीच में होगा और उसके बाद जो चार मैचेस साउथ अफ्रीका में खेलने हैं भारत और साउथ अफ्रीका के बीच में, ये सात मैच तय कर देंगे कि एमआई का अब बॉस कौन होगा। क्या वो SURYAKUMar YADAV होंगे या फिर HARDIK PANDYA अपनी इज्जत कप्तानी बचाने में कम से कम फ्रेंचाइजी टीम में सफल होंगे। तो इस पर डिटेल्ड वीडियो मैं लेकर के आया हूं। चैनल को जरूर Subscribe कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। कौन से शहर से आप इस वीडियो को देख रहे हैं वो भी आप हमें जरूर कमेंट करके बताइएगा। SURYAKUMar YADAV वर्ल्ड कप में उन्होंने कैच लिया डेविड मिलर का, मैच जिताया भारतीय टीम को। वहीं पर HARDIK PANDYA ने हेनरिच क्लासेन जैसे खतरनाक बल्लेबाज को आउट करके दोबारा मैच भारतीय टीम के झोली में डालने का काम किया। वर्ल्ड कप में HARDIK PANDYA का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा, SURYAKUMar YADAV का भी बहुत अच्छा था। टीम इंडिया वर्ल्ड चैंपियन बनी, सब कुछ स्मूथ चल रहा था एंड सबको लग रहा था कायदे से कि HARDIK PANDYA भारतीय टीम की कप्तानी करेंगे, लेकिन अचानक ही यह फैसला लिया गया कि SURYAKUMar YADAV कप्तानी करेंगे। लेकिन अब सवाल इस बात को लेकर के है कि मुंबई इंडियंस के लिए क्या सूर्या ही कप्तानी अब करेंगे, क्योंकि भारतीय टीम के वो कप्तान हैं, या फिर HARDIK PANDYA जिनको लेकर के मुंबई इंडियंस गुजरात से आई, इतना हो हल्ला मचा, जिनको कप्तान बनाने के लिए लेजेंडरी कैप्टन रोहित शर्मा तक को हटाया गया। तो क्या अब अचानक ही HARDIK PANDYA को कप्तानी से मुंबई इंडियंस की टीम हटा करके SURYAKUMar YADAV को कप्तान बना देगी? और इस बात को जरा ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि लेजेंडरी कैप्टन रोहित शर्मा को मुंबई इंडियंस ने हटाया था HARDIK PANDYA को कप्तानी देने के लिए, लेकिन एक ही साल में कहानी पलट गई। दसवें नंबर पर टीम रही मुंबई इंडियंस की और अब SURYAKUMar YADAV भारतीय टीम के कैप्टन बन गए। उस समय माना जा रहा था कि रोहित शर्मा के बाद भारतीय टीम के कैप्टन HARDIK PANDYA बनेंगे, लेकिन SURYAKUMar YADAV को अब परमानेंट कैप्टन बना दिया गया है। तो ये जो श्रृंखला है ना भारत बनाम बांग्लादेश के बीच में, ये तय कर देगा कि मुंबई का बॉस कौन।
यानी मुंबई इंडियंस का बॉस कौन? क्या वो hardik pandya कप्तानी करते हुए नजर आएंगे मुंबई इंडियंस के, या फिर SURYAKUMAR YADAV को कप्तान बना दिया जाएगा? और तय कैसे होगा? तय होगा दोनों के इंडिविजुअल परफॉर्मेंस को देखते हुए। SURYAKUMar YADAV दुनिया के सबसे बेहतरीन टी ट्वेंटी फॉर्मेट के बल्लेबाज हैं। हालांकि SPORTS TALK को लगता है कि SURYAKUMar YADAV ओडीआई के भी बड़े तगड़े बल्लेबाज हैं, लेकिन इस समय मैं टी ट्वेंटी की बात कर रहा हूं और उसमें किसी को शक नहीं होना चाहिए। hardik pandya हमेशा से बड़े मैच के सबसे बड़े मैच विनर रहे भारतीय टीम के लिए, चाहे वो दो हज़ार आप, अ, सत्रह का फाइनल याद कर लीजिए चैंपियंस ट्रॉफी का, तमाम खिलाड़ी आउट हो गए थे, अकेले टिक करके बैटिंग करते हुए नजर आए थे hardik pandya. दो हज़ार चौबीस वर्ल्ड कप हम जीते हैं, वहां पर उनका रोल बहुत अहम रहा है। एज अ कैप्टन आईपीएल में hardik pandya ने दो दफा गुजरात टाइटंस की कप्तानी की, पहली बार चैंपियन बनाया दो हज़ार बाईस में, दो हज़ार तेईस में आखिरी गेंद पर वो फाइनल हारे, तो उनका भी ट्रैक रिकॉर्ड बड़ा शानदार है। लेकिन मुंबई के लिए अब कौन कप्तानी करेगा ये डिसाइड होगा आने वाले सात मैचेस में। अगर SURYAKUMar YADAV अपनी कप्तानी के दम पर भारतीय टीम को लगातार मैचेस जिताते हैं और साथ में बल्ले से भी धूम मचाते हैं, तो सूर्या के नाम पर मोहर लग सकती है। मुंबई इंडियंस के नए कप्तान SURYAKUMar YADAV को बनाया जा सकता है। अगर hardik pandya ने बिना कप्तानी करते हुए भी अपना इंपैक्ट छोड़ दिया इन सात मैचेस में, लगा कि भाई hardik pandya के दम पर SURYAKUMar YADAV मैचेस जीत रहे हैं, तो hardik pandya भी अपनी कप्तानी बचाने में सफल हो जाएंगे मुंबई इंडियंस के लिए। स्ट्रेट फॉरवर्ड मामला है, ये एकदम सीधे तौर पर लड़ाई है। या तो SURYAKUMar YADAV सुपरस्टार बनेंगे तो मुंबई इंडियन की कप्तानी भी वो ले लेंगे, या तो hardik pandya सुपरस्टार की तरह प्रदर्शन करेंगे और अपनी कप्तानी बचाने में सफल हो जाएंगे। ये क्लियर कट मामला इस समय नजर आ रहा है। इसीलिए भारत बनाम बांग्लादेश तीन मैच, भारत बनाम साउथ अफ्रीका जो चार टी ट्वेंटी मैचेस हैं बहुत अहम होने वाले हैं। मुंबई इंडियंस का नया बॉस कौन होगा ये डिसाइड हो जाएगा आने वाले इन सात मैचेस में। आप लोगों का क्या कहना है इसके बारे में आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को Subscribe कर दीजिएगा, वीडियो को भी लाइक जरूर कर लीजिएगा दोस्तों।